आग हमारे बीच में भारतिये जनता पार्टी के राष्टिये महामंत्री और जमुक कश्मीर के प्रभारी परमादर्निये तरुन्चूक साहब हमारे बीच में हैं मैं शीमान के नेता और देश के ग्रह मंत्री अमित्शा जी तीस सितंबर एक अक्तूबर और दो अक्तूबर को जमुक कश्मीर के अपने परवास के लिए आएंगे और ये तीन दिन वो जमुक कश्मीर के प्रभुत नागरिकों को जमुक कश्मीर के अलग अलग वर्गों को मिलेंगे और यहां के विकास कारें को और अपनी सरकार की घतिविदियों को पैटके भी लेंगे इस दुरान वो दो बड़ी सभाओं को भी सम्मुदित करेंगे एक तारिक को सुबह दस बजे वो रजोरी में एक बड़ी जनसभा को सम्मुदित करेंगे और दो तारिक को दस बजे बारा मुला में एक जनसभा को सम्मुदित करेंगे हमिश्या जी इस दुरान अलग अलग स्थानों पर जाएंगे भी उसकी विस्त्री जनकारी अगले दो दिनों में यहां के परदेश देख्षाप के सामने रखेंगे यह बहुत बड़ा मोका है बड़ा एक उत्सव की तरह हमारे लिए दिन है कि जिनके हातों से जिनके आशिरवाद से प्रधान्मादिल मोदी जी के आशिरवाद से दारा त इन 20 तो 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 यह ठांते से टूटा और जम्मु किश्विबर के नागरिकों理 है अजादी मिली और जम्मु कुष्मिर के नागरिकों को आगे बढ़ने का मौका मिला है जिन जन जीरों में यहां के लोगों को बांध रखा था उन जन जीरों से परधान मंत्री श्री नरिंदर मोदी जी के आशिरवात से मुक्ति मिली है और जिन हाथों से सदन में ये प्रस्ताप पेश हुआ था भारत के ग्रह मंत्री श्री अम्मी शाजी खुद तीन दिन के लिए आ रहे हैं अलगलग कारेकरमों के मैंने दो पुलिटिकल बड़े कारेकरमों के आपको जानकरी दी है ये दोनों कारेकरम क्योंकि कभी यहां के बहुत बड़ा वरग रहा जिसको कभी मोका ही नहीं मिला स्टी परिवार स्टी भाईचारा उन सब को मोका देने का काम हमारी सरकान ने किया यहां की महिला है उसी तरह जब भी विकास की बात आई है तो रजोरी पुंच का शेतर कहीं न कहीं पीछे रह जाता तो ग्रह मंत्री जी खुद जाएंगे उसी तरह हम कश्मीर के दस जिलों की बात करते हैं तो वहां बारा मुला वाला शेतर नगलेट रह जाता तो इस बार की उनकी जो फेरी है उनका जो टूर है उसमें दो शेतरों को हमने पकड़ा है जिस तरह 370 और 35 एको टूटने के बाद हमने उन लोगों को पॉलिटिक्स के मेंस्ट्रीम में लाने का प्रयास किया जिनको 70 साल तक दबा के रखा यहां की बेटियां यहां के स्टी भाई यहां के स्टी भाई बकरवाल गुजर पहाड़ी गद्धी ब्राहमन एक लंबा ऐसा वरग है जिस वरग को दबा के रखा गया था उस वरग को भी साथ लेकर जो परधान मंदिर शीजी नरिंदर मोदी जी का मंत्र है सब का साथ सब का विकास और सब का परियास उसको हम आगे भी बढ़ा रहे हैं और यह मंत्र जम्मू कश्मीर में भी सब का विकास केवल अबदुल्ला एंड मुफ्तिस का विकास और अबदुल्ला एंड मुफ्तिस की परिवार का ही विकास हो और गरीब गरीब होता जाए उस मकड़ जाल से मुक्ती दिलाने का काम मोदी जी ने किया है विकास की नई गाथा लिखी जा रही है कोविट की महामारी में देड़ सा लगबग चीजें काक्वी रुकी रही या स्लो हो गए थी लेकिन इसके बावजुद हम निरंतर प्रयास कर रहे हैं कि जम्मु किश्मीर विकास की और आगे बड़े और आज मैं सेंकडे काम गिना सकता हूँ और उस दिन उन कामों पर चर्चा भी करेंगे आज मुझे गर्व है कि जम्मु कुश्मीर कैसा प्रांथ है जहांके एरपोर्ट्स प्रैविट प्लेन से बरे हो जहां आने वाले टूरिस्टों की तदात कई गुना बड़ी है चाए वो मैता वैश्रुदेवी हो चाए वो अमनाजी की यत्रा हो चाए रुगुनात मंदिर की यत्रा हो चाए इस प्रांथ के अंदर टूरिस्ट प्लेस पहल गाम हो शिरी नगर हो पूरा का पूरा जम्मो किशिमेरिक बगवान की सबसे सुंदर प्रस्तुती है दिव्य है सुंदर है उसके नोजवानों को ना तो जम्मो किशिमेर का नोजवान जम्मो किशिमेर के विकास के लिए काम आता था ना जम्मो किशिमेर का पानी ना जवानी दोनों काम लिए अब जम्मो किशिमेर का पानी भी जम्मो किशिमेर के काम आ रहा है जम्मो किशिमेर की जवानी भी जम्मो किशिमेर के काम आ रही है यहाँ विकास इंडस्ट्री र जमीन पार उतनी हैं, टूरिजम अपने आप में एक पुरफुलित हुआ है, उन लोगों ने यहां के नोजवानों को टैररिजम की ओर दोड़ाया था, नरेंदर मौझी जी के नेतुरिद में हमने उन्हें टूरिजम की ओर लाए, उन्होंने पत्थर चलाने वाले पैदा किय हमने उन पत्थरों से रोड बनाने वाले नोजवानों को कठा किया है, ड्वेल्मेंट करने वाले कश्मीर को खड़ा किया है, अब यहां का नोजवान पत्थर का प्रयोग विकास के लिए कर रहा है, यहां का नोजवान जम्मू कश्मीर को तेजी के साथ, तो कि काखी साल यहां विकास रुखा रहा तेजी के साथ यह बढ़ सके आगे बढ़ सके भारत के बाकी परांतों के साथ कदम से कदम मिला सके उसका रास्ता मोदी जी ने खोला है और मिश्चित रूप से यहां के लोगों ने जो आशिरवाद डीडीसी बीडीसी और पंचाय चुनाव में ल साथियों जैसा की हमारे राष्टिय महामंत्री जी ने बताया कि हमारे देश के ये शस्वी ग्रहमंत्री परमादर्मिय अमिद्शा साहब एक अक्तूबर को रजोरी में और दो अक्तूबर को भारा मुला में एक बड़ी दोनु बड़ी जन सभाउं को संबोधित करने वाले हैं जो रजोरी में मानिय ग्रहमंत्री जी की भवे रैली होगी उसमें पुंच, मेंडर, सुरनकोट, मंजाकोट, रजोरी, थनमंडी, दरहाल, बुद्धल, नवशेरा, सुंदर्वनी, काला कोट ये तमाम सीमा, ढांगरी और डूंगी जैसे बार्डर के क्षेत्रों के लोग मानिय ग्रहमंत्री जी की रैली में शामिल होंगे जो रजोरी बस्टेंड के ग्राउंड में एक अक्तूबर को ग्यारां बजे मानिये ग्रवमंत्री जी रजोरी रैली स्थल में पहुंचेंगे वहीं उत्तरी कश्मीर के बारामुला में एक और भवे रैली का आयोजन किया गया है जिसमें बारामुला जिला, कुपवाडा जिला और बांडीपुरा जिला तीनू डिस्टकूं के लोग उस रैली में आएंगे जिसमें गुरेज हो, बंडीपुरा हो, करना, तंगधार, टीटवाल, कुपवाडा, त्रिगाम हो, उड़ी हो, बारामुला, रफियाबाद, हंदवाडा, लंगेट जैसे खेत्रों से, भारी संख्या में, जन मानस, बारामुला की रैली में शामिल होंगे, हम हिदे से मानिये, ग्रव मंत्री अमित्शाथ साब का धन्यवाद करते हैं, कि उन्होंने हमारे इस, निवेदन को स्विकार किया, और दोनू रैली, एक जो जम्मू संभाग के रजोरी मे में होगी, और दूसरा जो कश्मीर घाठी के बारामुला में होगी, ये दोनू बार्डर के एरियाज हैं, और जैसा कि आधरनिये तुरुम्चुप साब ने कहा, अक्सर ये सीमा वर्ती क्षेत्र, चाहिए रजोरी पुंचो या बारामुला कुपवाड़ा बांडी पुरा हो, यहां के लोगु कि हमेशा एक मांग रही है कि मानिये प्रदान मंते जी, मानिये ग्रह मंते जी, कि वहां रैली जाय योझीट की जाएं, और हम हृद्व होड़ा से मानिये ग्रह मंते जी का धहन्यवाद करते हैं, कि उन्होंने जम्मू कश्मीर के लिए तीन दिवस्य क प्रवास के लिए हमें समय दिया है तीस सेप्टेंबर को वो जमू पहुंचेंगे और एक को रजोरी एक अक्टूबर को रजोरी में रैली और दो अक्टूबर में बारा मुला में रैली होगी कि दोनू रैली इस भवे रैलिया होंगी रिकार्ड तोड रैलिया होंगी और जिसमें आम जन्मानस की जबरदस्त भागीदारी रहेगी क्या इस मोखे पर वो पहाड़ी स्पीकिंग लोगों को जो है उनकी डिवाट है उसको भी नौस्टिया जाएगा वक्त आने दीजिए खुद ग्रह मंत्री जी आ रहे हैं और अपने लोगों से वो मिलेंगी और एक एक चीज की चर्चा दो दो सवाल है क्या हम अमिश्या के रैली को ये माने कि कोई इसकी तरफ हम बढ़ रहे हैं विलाल सवापोर इसके लिए और दूसरा जो अलग रहे से कि सुप्रिम को तर ती सो सकतर दारत पिसो सकतर को सुने जारी है आप इसको एक हिश्ट्री मादरे तो आपको भी रच्टा कि आपके ल चुनावी पर किरिया लगातार अपनी गती से एक इंडिपिंडेंट इंसीचुशन होने के नातिक काम कर रहा है परिस्वन हो गया है वोटर लिस्टों के काम हो रहा है सभी से अब्जेक्शन मांगे जा रहे हैं अब्जेक्शन आने के बाद वोटर लिस्टे बन जाएंगी वोटर लिस्टे बनने के बाद जो चुनावी पर किरिया है वो अपनी कती से चुनावी आएगा भारती जन्ता पार्टी लगातार 365 दिन काम करने वाला दल है हम यहां लोक तंतर की रक्षा के लिए 1950 से काम कर रहे हैं चाहे उस समय हमारा नाम प्रजा परिशत था और प्रेमना दोगरा जी समय हमें लीड करते थे जन्सक के नाते शामा पर्शाद मुकरी जी ने यहां लोक तंतर के लिए और देश की एकता खंड़ता के लिए बलिदान भी दिया इसलिए जम्मू कश्मीद नरंतर भारती जन्ता पार्टी के अजन्डे पे रहा है और हमने लगातार इस पर काम किया रही बात तीन सो सतर और पैंटी से की वह अब इतिहास बन चुकी है अब भारत आगे बढ़ रहा है जम्मू कश्मीर आगे बढ़ रहा है इसा है कि मेरे को पूरा यकीन है कि हमने जो किया है वो कॉंसी जूशनल है लोजिकल है कनून संगत है इसलिए ये तीन सो सत्तर पैंटी से दोनों इतिहास बनी है और इतिहास ही बनी है अगर अगर और फिर मगर फिर मगर के बाद फिर अगर ठीक है भाई साइंक यो थैंक यो वरी मच